आज के गेम में मैं इतनी बार नौख होने वाला हूँ ना फिर भी गाईज मैं चिकन निकालने वाला हूँ वो कैसे बस देखते जाओ ठीक इस क्याल आपके स्वागत है बीजी मैं की को वीडिये के अंदर आज मैं आज रखाँ पोचिंगी में और इस पोचिंगी के रिकॉल टावर में इतना गंदा फसने वाला हूँ ना बस देखते जाओ पई कैसे वहाँ से मैं निकलने वाला हूँ लेकि गईज उससे पहले इस वाले बंदे को मारते हैं जो के वाई सामने वाले घर में है इस वाले बंदे को काफी अच्छा डेमेज दे चुका था भाई ये एक हेडशॉट मैंने जिपका दिया था अब गईज इससे पहले की वह हेल्थ करे भाई जल्दी से रश कर देते हैं जो गईज यहाँ पर इस वाले बंदे को मैं फिनिश कर देता हूँ और इस बंदे से मेरे को मिल जाती है हनी बैजर तो भाई हनी बैजर उठाते हैं और जो बंदे सामने फाइरिंग कर रहे हैं उनको देखतें जरा जो गईज यहाँ पर मैं एक बंदे को नौक कर देता हूँ और मैं थोड़ी देर तक देखता हूँ कि क्या बता भाई कोई बंदा जाके तो उसको भी फिनिश करेंगे लेकिन गईज कोई नहीं जाकता है तो एक काम करता है बागी बंदों को भी डूणता है अब गईज एक बंदा मेर को इस वाले घर में दिखता है जो की बेचारा यार कैम कर रहा था लेकिन उसका हैट दिखता है तो गईज यहाँ पर उसको फोड देते हैं अब गईज दूड़ता है यहाँ से फिर निकलता है सो गईज वहां से लूट के मैं आता हूँ इस वाले कमपॉंड में क्योंकि यहाँ पर फाइरिंग के वाज आ रहे थी है और जैसी ऊपर जाता हूँ यह बंदा यार शॉटगन लेके भाई क्या ही एम करके बैठा वाता मेर पर वो तो गईज अच्छा है मैं बच गया और यार यह चो शॉटगन वाले बंदा है ना आजकल बहुत ज़्यादा हो चुके हैं क्लासिक गेम में हर बंदा यार DBS सला रहा रहा भाई DBS तो मतलब क क्या ही बोलो यार पुरा गेम का मज़ा खराब कर रहा भाई हर एक नूब बंदा भाई आ रहा है DBS उठा रहा हूँ हमको पेल रहा है यार क्या करें भाई हम इस वाले बंदे को तो मैं यार नेड से फॉड़ नहीं कुछ कर रहा था लेकिन यार बंदा बार बार बच रहताँ उसके बाद मैं क्या अगर तो थोड़ा सा पीछे आतो यहाँ से मैं सोच रहता है इस वाली खिड़के मैं नेड फॉड़ने के लिए लेकिन बंदा यहाँ पर क्या ही एंगल देता है तो फिनिश कर देता है इस वाले बंदे को अब यहाँ थोड़ा सा लूटते हैं फिर निकलते हैं यहाँ से अब यहाँ पर मेरा प्लान था कि यार गाड़ी लेकर निकलते हैं लेकिन मेरे मन में एक हाल आता है कि एक बार यार स्कोप खोल के देख लिया जाए कहीं यार स्कॉर्ड उस में कोई बंदा है तो नहीं लेकिन लेकिन यार कोई बंदा मेरे पे एंगल लेकर बैठावाता तो बाइसाब वो तुम्हें बजगिया यार कार का मेरे को यहाँ पर कवर नहीं बिलता ना तो भाई मैं इसली फिनिश रे दाता है खेर गईस यहाँ पर मेरे टीम मेरे को रिवाइब दे देता है उसके बाद गईस हम आजाते हैं सीधा भाई रिकॉल टावर के पास और यहाँ पर देखना भाई क्या क्या होने वाला है तो गईस यहाँ पर तो इस वाले बंदे को मेरे टीम मेट फिनिश कर देता है लेकिन अब गईस अगेन यार एक और बंदा हैं यहाँ पर हमको कैंप करके मार देता है यहाँ आप इस वाले बंदे को फिनिश कर देता है वो तो अच्छा है भाई मेर को इस बन्दे की बाइक की साउंड आ गयी नी तो यार ये बंदा है यहां पर ठीस बुक्षम बन जाता फिर मेरको डस था यार खेर गईज हमेर यार भी मैं लूट रहा था और उस बन्दे को मार रहे हैं सारे के सारे खेर गई यहां पर देखते हैं इस वाले बंदे को एक और बंदा आ गया गाईज अम मेर को पता नहीं चलना है यार कि यह सारे बंदे मेर कोई क्यों मार रहे हैं लेकिन यहां पर सबसे पहले यार मेर को हील करनी पड़ेगी क्योंकि यार दोनों तरफ से सैंड्वीच सिचुएशन हो चुकी है और यहां पर यार मेरे टीमेट को भी मार दिया उस वाले बंदे ने सबसे पहले यार मैं जाओंगा रिकॉल टावर के पास क्योंकि यार वहां पर कोई नहीं है यह वाले जो बंदे वो भाई वेराउस के पास हैं तो सबसे पहले अपने टीमेट को रिकॉल करते हैं फिर बाकी बंदों को देखते हैं सो गईज यहाँ पर मैं अपने टीमेट को रिकॉल करके स्कॉर डॉस के अंदर आता हूँ लेकिन यहाँ पर मेरे को एक बंगी दिख जाती है सो गईज यहाँ पर इस वाले बंदे को नौक करके पूरा ही फिनिश कर देंगे ताकि भाई रिवाइव का चांज ही ना बच्चे तो गईज यहाँ पर मैं बाकी बंदों को ढूंड़ा था लेकिन जब कोई नहीं मिलता तो मैं सोचतो कि भाई निकलता है यहाँ से गाड़ी तो है अपने पास लेकिन वेकरो इन कैम प्रोगो मतलब फाइट ले नहीं नहीं है भाई फाइट तो मुपे ले नहीं है पीठ पीछे वार करना है अब यहाँ पे गाईज एक बंदा मेरे को दिख जाता वाई जो कि वैन के पीछ है और मैं यहाँ पे सोच आता कि क्या पता वैन के नीचे से मेरे को थोड़ा एंगल वैंगल मिल जाए लेकिन गाईज ऐसा होता नहीं है और गाईज उसके बंदा यार स्मोक करके पीछे बग लेता है लेकिन गाईज यह पीछे नहीं बगता फिर से देखना भी यह क्या करने वाला है क्याई यहां पर गाड़ी रश करती है जिसको में मार देता हो और आप इस वाले बंदे की वारी है तो इसको भी पकड़ता है शो गैस ला इन जाँ फिनिश करते हैं इस वाले बंदे को भी और गईज यह वही बंदा है जो कि यार चर्च से फाइरिंग कर रहा था तो गईज नौक एंड फिनिश कर रहता है इस वाले बंदे को और अब इतक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब ने किया है तो भाई लाइक और सब्सक्राइब ठोक दो तो गईज मैं सोच रहा था कि यार थोड़ी सी हेल्थ करता है फिर निकलता है यहां से लेकिन यार यहां पे एक और बंदे के मेरे को फुर्च सब्सात है अब गईज मेरे एक चीज समझनी आ रही कि यार यतने सारे बंदे पोचिंग की मैं आ कहां से रह थे क्योंकि यार मैं तो आस्मान में दो-चार बंदो को ही देखाता है खेल गईज उसके बाद मैं आ जाता हूँ नदी पार करके मिलिटरी बेस की साइड और गईज यहां पे एक गाड़ी रज करने वाली है तो बस देखते जाओ कैसे फिनिश करते हैं गईज वाली स्कौर्ड को यहां पे लेकिन यहां पे मेरे दो किल और हो सकते थे वैसे मैंने डैमेज अच्छा कासा दिया थे इन दोनों बंदों को यहां पे लेकिन आग किल मेरा टीममेट ले जाता है पर कोई बात नहीं यार ये मेरे को इतनी देर से रिवाइब भी तो दे रहा है तो गैस वहाँ से निकलके हम आजाते हैं भाई इस वाली जगहे पे और सामने से यार कुछ बंदों के मेरे को फुट्षप्स आया तो भाई मॉली फैक्त हो मैं फिर रश करने की सोच रहा था लेकिन लेकिन गाइज यार ये बंदा पता नहीं कहां से आ गया फिर से मैं गाइज यहां पर नौक हो जाता हूँ बाई फिर से चलते हैं अपने टीम मेट के बाद रिवाइव होने के लिए कहां किया बाई मेरे टीम मेट आजा बाई जल्दी आजा इस वाले घर में आजाता हूँ और यहां पर मेरे को एक बंदा दिख जाता है जो कि रोड पार कर रहा है यहां पर मैं इस वाले बंदे को फिनिश कर देता हूँ लेकिन यह बंदा ना किसी पर नेड फैक रहा था भाई ट्रिपल स्टोरी में सामने वाली तो हो सकता है भाई वहां बाकी बंदे हो लेकिन यहां पर जड़ा देखो भाई क्या होने वाला है फिर से नौक हो गया है यार इतना भाई मैं कभी नौक नहीं वाहूँ जितने आज की घिम में मैं हो रहा हूँ खेर गाई फिर से अपने टीमेट से भाई रिवाइब मांगता हैं क्या ही कर सकते हैं टीमेट पाड़ी पर एक बंदे को नौक करता है और भाई उसको फिनिस करने के लिए मैं तो नहीं सारी गोल ही मारता हूं लेकिन बंदा फिनिस नहीं होता आज मेरे टीमेट यहां पर क्या करता भाई रस कर देता है वहां पर और भाई अब इस बेचारे ने यार मेरे को इतनी बार बचाया है लेकिन यार जब इसको बचाने की भारी है तो यार मैं उसको बचा नहीं पाया खेर गई इस क्या करता है रहा है मैं यह मिट से काफी जादा दूर बच्चलों कोई बात नहीं कहीं जब लास्टी वाला बंदा बच तो इसको देखते हैं, जो कि भाई मेरे को दिख भी जाता है तो गईज यहाँ पे मैं एक की शॉट मारता हूँ इसको क्योंकि यार सामने वाले बंदे पे AWM थी तो इसलिए भाई में पीक नहीं करता हूँ और गईज यहाँ पे आप जो नाने वाली है तो एक काम करता है, थोड़ा सा आगे चलता है यहाँ पे जैसी बंदा क्रॉस करेगा, पकड़ लेंगे उसको लेकिन गईज मारने से पहले यार बंदा जून से मर जाता है खेर गईज यहीत आश की वीडियो में वीडियो कर आप लोगों पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब पर देना मिलतें नेक्स वीडियो में, बाई बाई